दोस्तों, एक लड़के को गजब की मक्का पाउडर बिजनेस करते हुए देखी। शहरों में मक्का पाउडर सेल करके मालामाल हो गए। होटलों में मजदूरी करने से ज़्यादा पैसे बचत नहीं होते थे। घर के पूरे खर्चे भी नहीं होते थे। अब वह लड़का अपने धंधे से लाखों रुपए कमा लेते हैं। दोस्तों, वह लड़का दो साल पहले ये धंधा में उतरे हैं। दो साल पहले वह लड़का दूसरे के होटल में मजदूरी करते थे। अपने नज़दीकी शहर में किसी होटल में काम करते थे। दूसरे के होटलों में काम करने से ज़्यादा पैसे भी नहीं मिलते थे। आठ दस हज़ार रुपये महीने के मिलते थे और करीब बारह घंटे तक काम करने पड़ते थे। वह लड़का दो तीन साल होटल में काम करके और थोड़े बहुत रिश्तेदारों से लेकर डेढ़ दो लाख रुपए जुटा लिए थे। जैसे उसके पास डेढ़ दो लाख रुपए जुटे वैसे ही वह मक्का पाउडर बिजनेस में उतर गया। दोस्तों, उस लड़के के पास एक छोटे से मिनी फ्लो मिल है। छोटे साइज के मशीन जिसमें तीन एचपी के मोटर लगे हुए हैं। सिंगल फेज बिजली से आसानी से चल जाता है। उसके पास जो फ्लो मिल है ग्राइंडर जैसे है। उसी फ्लो मिल में मक्के को पिसाई करके बेचते हैं। मक्के को दो बार करके पिसाई करता है, एक बार दर्रा करता है, दूसरे बार महीन पाउडर बनाता है। दोस्तों, उसके पास जो मिनी फ्लो मिल है करीब बीस पच्चीस हजार रुपये में खरीदे थे। दो व्यक्तियों में इधर उधर किया जा सकता है, बहुत ही हल्के है। वह लड़का होटलों में काम किए हुए थे और उस होटलों में मक्का पाउडर की खपत कैसे होते थे सब मालूम था। मक्का पाउडर से बहुत तरह के रेसिपी मिठाई पकवान बनाकर सेल किया जाता था, सब अपने आंखों से देखे हुए थे। मक्का पाउडर से बने रेसिपी मिठाई बहुत से स्वादिष्ट होती है। शहरों में लगभग सभी होटलों में मक्का पाउडर उपयोग किया जाता है। मक्के पाउडर से बने रेसिपी मिठाई बहुत सेल होते हैं। मक्का पाउडर से बने मिठाई बहुत दिनों तक स्टोर करके भी रखा जा सकता है। घर में भी आसानी से मक्के पाउडर से मिठाई बनाई जा सकती है। दोस्तों, वह लड़का मक्का तुड़ाई के सीजन के समय में ही बहुत सारे मक्का खरीद कर रख लेते हैं। जैसे ही किसान मक्का खेत से निकालते हैं वैसे ही वह लड़का मक्का खरीदना शुरू कर देते हैं। मक्का तुड़ाई सीजन में मक्का का रेट भी थोड़ी कम रहते हैं। दोस्तों, उस लड़के के पास एक छोटे से पैकिंग मशीन भी है। छोटे वाले हैंड सीलिंग मशीन है जिसमें एक दो किलो मक्का पाउडर पैक करता है। वह लड़का आजकल बहुत सारे मक्के खरीद रहे हैं। नवंबर दिसंबर के समय मक्का का रेट भी थोड़ा कम रहता है। उसके पास जितने भी पैसे होते हैं इन्हीं दो तीन महीने में मक्का खरीद लेते हैं। उस लड़के के पास पैकिंग मशीन है, उसमें पिसाए हुए मक्का पाउडर को रखते रहते हैं। सारे मक्के को फ्लो मिल में पिसाई करते हैं और पैकिंग मशीन में पैक करते रहते हैं और डिमांड के अनुसार शहरों में भेजते रहते हैं। उस लड़के के गांव शहर से करीब 40 किलोमीटर दूर स्थित है। उसके गांव आसपास से शहर की ओर गाड़ी हर समय चलते रहते हैं। वह लड़का अपने मक्का पाउडर ऑटो रिक्शा से भेजते हैं। उसके गांव आसपास से ऑटो हर समय शहर आते जाते रहते हैं। वह लड़का सप्ताह में दो दिन मक्का पाउडर भेजते हैं शहर में। उस लड़के के पास बहुत सारे होटलों का कॉन्टैक्ट नंबर है। होटलों में जितने डिमांड होते हैं उतने पैकिंग किए हुए मक्का पाउडर भेज देते हैं।
दोस्तों, वह लड़का महीने में करीब बीस पच्चीस हजार रुपये आसानी से कमा लेते हैं। साल में दो ढाई लाख रुपए कमा लेते हैं। कभी कभी वह लड़का इस धंधे के लिए बैंक से लोन भी लेते हैं। मक्का खरीदने के समय लोन लेते हैं। जब मक्का के रेट कम रहते हैं उस समय लोन उठाकर सारे पैसों से मक्का खरीद लेते हैं। दोस्तों, और वह लड़का मक्का या मक्का पाउडर को बहुत अच्छी तरह से पैकिंग करके अपने पास रखते हैं। शहरों में डिमांड के अनुसार बाद में भेजते रहते हैं। जितने भी मक्का पाउडर बनाते हैं उसे अच्छी तरह से प्लास्टिक बैग में पैकिंग करके रख देता है। उसके पास करीब पाँच दस हजार रुपये वाले हैंड सीलिंग मशीन है। उस लड़के के इस धंधे में उसके घर वाले भी साथ देते हैं। शुरुआत में इस धंधे में एक भी मजदूर नहीं लगाए थे, उसके घर वाले ही काम संभाल लेते हैं। दोस्तों, अब वह लड़का अपने इस मक्का पाउडर बिजनेस से काफ़ी सारे कमाई कर रहा है। पहले वह लड़का होटल में काम करते थे तो महीने के आठ दस हजार रुपये मुश्किल से कमा पाते थे।